नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बिल्कुल नए तरीके की मिठाई की recipe, जिसे आप दिवाली में बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कम सामान में बिल्कुल बजट में बनेगी और मिनटों में बनेगी, कोई भी परेशानी नहीं आएगी आपको इस मिठाई को बनाने में। तो चलिए जल्दी से इस मिठाई को बना लेते हैं। और मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। अब हम पैन में डाल देंगे देसी घी। आप चाहें तो यहाँ पर रिफाइंड का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप डालडा जो आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास हो तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं इस मिठाई को बनाने में। और पैन जब हमारा हल्का गर्म हो जाएगा तब हम इसमें घी ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप घी लिया है, जिसे एक चम्मच हमने बचा लिया है। और अब हम घी को गर्म होने देते हैं। घी हमारा हल्का सा ही गर्म होगा तो मैंने यहाँ पे मैदा लिया है, जिसे मैंने पहले से छान कर लिया था। अब हम इसे मिला देंगे घी में और धीमी आंच में अच्छे से भून लेंगे। और बिल्कुल मार्केट जैसी सुपर टेस्टी हम मिठाई बना के तैयार करेंगे। बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी। आपको इसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया लगेगा और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगी। तो अब हम धीमी आंच में लगातार इसे भूंज लेते हैं ताकि मैदा अच्छे से भुन जाए, कच्ची ना रहे। मैदा को भूनना बहुत ही ज़रूरी है। जितनी अच्छी हमारी मैदा भुन जाएगी धीमी आंच में, उतनी ही बढ़िया हमारी मिठाई बनेगी। और बस इसे चलाते हुए धीमी आंच में हमें भून लेना है जब तक कि इससे अच्छी सी खुशबू ना आने लगे या फिर इसका हल्का सा कलर आपको चेंज ना दिखने लगे। तो बस इस तरह से हम इसे भून लेंगे। धीमी ही आंच में हमें इसे भूनना है। और इस वीडियो को हमने ज़्यादा स्किप नहीं किया है, पूरी वीडियो आपके सामने है। जैसा जैसा मैं कर रही हूँ ठीक आपको वैसा ही करना है। आप भी इसी तरह परफेक्ट मिठाई घर पर ही बना के तैयार कर लेंगे जैसी कि मैंने बनाई है। और मैदा हमारी हल्की हल्की भुंज गई है, इससे हल्का सा कलर सा चेंज आपको दिख रहा होगा और हल्की सी इससे महक भी आ रही है। तो मैदा हमारी काफ़ी अच्छे से भूंजकर तैयार हो गई है। तो इसे अब हम निकालेंगे।
तो किसी भी बर्तन में आप इसे पलट सकते हैं या फिर आप दूसरे बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है। तो जितनी मैदा थी उससे आधी हमें चीनी लेना है। आधे कप हमने यहाँ पे चीनी ली है। अगर आपको थोड़ा मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप पौना कप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जितनी हमने चीनी ली थी उससे थोड़ा कम हमें पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। और देखिए बस चीनी अच्छे से गीली हुई है, इतना ही हमने पानी डाला है। और बस आप देखें ये चीनी हल्की हल्की अभी घुलने में रह गई है। तो इस वीडियो को हम बिल्कुल भी स्किप ना करें ताकि आप मिठाई अच्छे से बना पाएँ। तो जो दाने हैं बस हमें चीनी को अच्छे से घोल लेना है। घोलने के बाद हम इसे तीन से चार मिनट ही पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, और वो भी धीमी आंच में, ताकि जो मिठाई बनाए हम वो अच्छे से सेट हुए। तो इसलिए मैंने इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है। इस तरह से चीनी को पहले घोल लिया है, फिर उबाल आने के बाद हमने दो से ती, तीन से चार मिनट इसे पकाया है। और इस तरह से देखिए तीन से चार मिनट बाद इस तरह से हमारी चाशनी काफ़ी गाढ़ी आपको दिखने लगेगी। अच्छे से इसमें बबल्स भी आ रहे हैं। इसे चाहे तो उंगलियों से आप इस तरह से चेक करेंगे तो ये गाढ़ी लगेगी, इसका कोई तार नहीं बनेगा। पर इस ये हाथों से देखेंगे काफ़ी चिपचिपी सी इस तरह से टूटा हुआ तार दिखेगा आपको। और बस इसी तरह की चाशनी हमें लेना, उंगली पे लगाएं देखें गाढ़ी दिख रही है, एकदम पतली नहीं है। तो इसे हम इतना ही पकाएंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे ये रोज़ सिरप। अगर आपके पास रोज़ सिरप नहीं है तो आप इसकी जगह फ्रूट कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे अच्छा सा कलरफुल बनाने के लिए, या फिर इसे वाइट कलर का भी बना सकते हैं। अब भुनी हुई मैदा को हम धीमी आंच में इसे मिला देंगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो पहले आप गैस को बंद कर दीजिए और बंद गैस में इसे अच्छे से मिला लीजिए। और मैंने बिल्कुल धीमी आंच में इसे इस, इस तरह से मिला के अच्छे से चलाते हुए पका लिया है। और इसमें जो क्रिस्टल दिख रहे हैं बस हम इसे तरह से फेंटते हुए इसे चलाएंगे ताकि जो क्रिस्टल है वो ना रहें। और देखें ये मिठाई अच्छे से बनके तैयार हो गई है। काफ़ी बढ़िया डो की तरह ये सिमटने लगी है। इसमें हम डालेंगे अच्छे से फ्लेवर के लिए मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से मिठाई वाला टेस्ट आएगा हमारी मिठाई में, मावे का हल्का सा टेस्ट इसमें आ जाएगा। तो आप मिल्क पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से, या थोड़ा कम भी डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा डालने से ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो मैंने तो सिर्फ एक चम्मच ही डाला है इसमें, अगर आप ज़्यादा डालना चाहें तो डाल सकते हैं।
अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए काजू ऐड कर देते हैं, जिससे हमारी बर्फ़ी और भी बढ़िया दिखेगी। तो बिल्कुल नए अंदाज में हमने इस मिठाई को बना के तैयार कर लिया है और बहुत ही बजट में बन के तैयार होगी ये। 25 से 30 रुपए ही इस मिठाई को बनाने में आपके खर्च होंगे। बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं खर्च करने और सुंदर मिठाई आप घर पर ही बना के तैयार कर लेंगे। तो जिस किसी को भी ये मिठाई खिलाएंगे सबको पसंद आएगी। तो अब हमने यहाँ पे एक ट्रे ले ली है और इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तो या आप, आप देसी घी से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं या ऑयल से, जैसी आपकी सुविधा हो वैसा इस मिठाई में कर सकते हैं। और बस अब हम मिठाई को सेट होने के लिए इसमें डालना है। ट्रे को हमें अच्छे से ग्रीस करना है ताकि हमारी मिठाई इजीली निकल आए, निकालने में कोई भी दिक्कत ना हो। और अब हम इसके ऊपर इस मिठाई को फैला देंगे। और इसे फैलाने के बाद अब हम चम्मच की सहायता से इस तरह से इसे छुटाते हुए अच्छे से एक सा कर लेंगे। बस हमें इसे एक सा कर लेना है, अच्छे से चिकना करना है इसे हमें। तो चम्मच के ऊपर तेल या घी लगा लें जिससे ये बिल्कुल भी चिपके नहीं और आसानी से ये फैल जाए। और इसे फैलाने के बाद हम इसे सिर्फ 10 मिनट के लिए ही छोड़ेंगे और 10 मिनट में ही हमारी बर्फ़ी सेट हो जाएगी। बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा इस मिठाई को आपको सेट करने में। अगर आपने पहले भी कभी मैदा की मिठाई, बर्फ़ी, लड्डू कुछ भी खाया है तो आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। और अब हम इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं 10 मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और बस अब हम इसे इतना ही चिकना करेंगे और 10 मिनट बाद हम इसे काट लेंगे, ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और सेट हो गई है ये, देखें काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे काट लेते हैं, हल्की सी गर्म है ये। और जैसे पीस आपको पसंद हो आप इस मिठाई के वैसे काट सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे तिकोन साइज़ का काटने वाली हूँ और जो काजू हमने इसमें डाले थे उससे इस मिठाई में बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है। तो अब हम सारी मिठाई इस तरह से काट कर तैयार कर लेते हैं। आपको मिठाई बनाने में कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, जो भी परेशानी हो। वैसे तो मैं बहुत ही इजी तरीके से आपको मिठाई की recipe लेके आती हूँ ताकि आप भी इस मिठाई को बहुत ही इजी तरीके से बना पाएँ। अगर हमारी recipe आपको अच्छी लगती हैं तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट में भी ज़रूर बताएं हमारी आज की recipe आपको कैसी लगी, तो मैं उस हिसाब से आपको recipe दूं।
और बस अब हम इसे तिकोन में काट लेंगे। इस तरीके से काटेंगे तो तिकोन हिस्से थोड़ा सा तिरछा चाकू रख के काटेंगे तो अपने आप ही ये तिकोन में कट हो जाएगी। अब तिकोन काटने के बाद हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे। और देखिए कितना अच्छा लुक इस मिठाई का आया है। जो काजू हमने इसमें ऐड किए थे उसकी वजह से बहुत ही बढ़िया इसका लुक आ गया है। तो अब हम सारी मिठाई इस तरह से निकाल लेते हैं। देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है जितनी कि ये देखने में लग रही है। मिठाई को निकालने के लिए आपको कोई भी दिक्कत हो तो प्लेट या थाली को हल्का सा आप गर्म कर लीजिए। ईजिली तरीके से सारी मिठाई निकल कर आराम से निकल आएगी। तो अब हमारी recipe आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। अब हम आपको इसे तोड़ के भी दिखा देते हैं कितनी सॉफ्ट है ये, कितनी मुलायम है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है। बहुत ही ईजिली तरीके से ये।